तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूं सैमसंग के मोबाइल के पांच ऐसे Hidden Feature, अगर आप उनको यूज़ करेंगे डेफिनेटली आपको बहुत मज़ा आने वाला है। दोस्तों ये फीचर कहाँ है और कैसे मिलेंगे और कहाँ इसका यूज़ करना है, तो एक एक चीज़ बताऊंगा दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों सबसे पहला जो Hidden Feature है वो है स्क्रीनशॉट को लेके। अगर आप किसी वेबसाइट पे जाके या कहीं भी कोई ऐसी वेबसाइट पे या कोई वीडियो देखते हैं यूट्यूब के वेबसाइट पे जाके, और अगर आप वहाँ पर किसी चीज़ का स्क्रीनशॉट लेते हैं, लाइक मैंने यहाँ पर ये स्क्रीनशॉट ले लिया है इस पेज का, तो यहाँ पर सबसे पहले आपको Hidden Feature क्या मिलेगा, आपको जाना है अपने मोबाइल की गैलरी में। गैलरी में जाने के बाद आपने जो भी स्क्रीनशॉट लिया उस उसको ओपन करेंगे तो आपको नीचे की तरफ देखेंगे आपको एक ऑप्शन मिल रहा है गो टू वेबसाइट वाला। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे गो टू वेबसाइट पे, वो उस पेज पे ले जाएगा जहां पर आपने स्क्रीनशॉट लिया है या फिर जो भी आपने यूट्यूब की वीडियो का स्क्रीनशॉट लिया होगा, तो ये वहां पर आपको ले जाएगा, जो कि बहुत ही कमाल का फीचर मुझे लगता है कि स्क्रीनशॉट के लिए रिलेटेड बहुत ही कमाल का फीचर है। तो दूसरा दूसरा फीचर बताने वाला हूँ दोस्तों, वो है रिसेंट विंडो को लेकर। लाइक आपने देखा यहाँ पर मैंने ये गैलरी खोल के रखी हुई है और अब मुझे यहाँ पर दूसरे प्रीवियस वाले पेज पे जाना है, तो मैं यहाँ पर एक गैजर का यूज़ कर सकता हूँ। आप देखेंगे ये गैजर्स का ये पुरानी वाली वीडियो, पुरानी वाले पेज पे या पुराने वाले जो अपनी खुली हुई है उस पे जाने के लिए मैं इस गैजेट का यूज़ कर सकता हूँ, जो कि नेविगेशन गैजेट है। आप देख रहे हैं कितने ईजीली यहाँ से मैं स्विच कर सकता हूँ। आप देख रहे हैं कितने ईजीली यहाँ पर ये स्विच हो रहा है। तो ये गैजर को कैसे यूज़ करना है, क्या करना है, इसके लिए आपको करना क्या होगा दोस्तों, अपने मोबाइल की जाना है आपको सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर जाना है आपको, आपको यहाँ पर जाना है नेविगेशन वाले ऑप्शन पे। तो जाना है डिवाइस पे, डिस्प्ले पे। डिस्प्ले पे जाएंगे तो आपको यहाँ ऑप्शन मिलेगा नेविगेशन बार का। तो आपको ये नेविगेशन जो की है फुल स्क्रीन गैजर, आपको इसको ऑन करके रखना है, उसके बाद आप इसको यूज़ कर पाएंगे। आप देख रहे हैं कितने आसानी से यहाँ पर ये स्विच हो जाता है। ये देखेंगे आप कितने आसानी से यहाँ पर आप इसको स्विच कर सकते हैं। कितने भी पेज हों आप इजीली उसको यहाँ से मूव कर सकते हैं। तो ये बहुत इजीली यहाँ से आपको दिख रहा होगा कितने इजीली यहाँ से ये मूव हो जाता है। तो ये भी बहुत ही कमाल का फीचर है ये वाला गैजर यूज़ करने के लिए। आप देखेंगे आपको ऐसा लग रहा होगा थोड़ा सा टफ लग रहा है, बट आप जब यूज़ करेंगे तो आपको डेफिनेटली मज़ा आने वाला है। आप देख रहे हैं कितनी ईजिली यहाँ पर मेरी जो प्रीवियस ऐप है मैं वहाँ से जा रहा हूँ, या इधर से ऐसे जाऊँगा तो पुरानी वाली पे चले आऊँगा बैक में, और इसके इधर से ऐसे आऊँगा तो इसके जो पहले मैंने ओपन करी होंगी वो वहाँ पर चले जाएगा। लाइक लगता है उसके बाद ये देखेंगे आप, ये यहाँ से मैं जाऊँगा तो उसके प्रीवियस में जाऊँगा, और यहाँ से मैं जाऊँगा तो उससे पहले जो ओपन करी होंगी वो यहाँ पर चली आएंगी। तो बहुत ही शानदार फीचर ये वाला, जो कि बहुत यूज़फुल फीचर है। उसके बाद जो तीसरा बताने वाला हूँ दोस्तों, वो भी बहुत ही कमाल का फीचर है। तो तीसरा फीचर है तो दोस्तों जो तीसरा फीचर है वो भी बहुत ही कमाल का फीचर है। उसके लिए आप देखेंगे जब आप रिसेंट वाला पेज ओपन करते हैं, रिसेंट टैब, रिसेंट विंडो वाला कितनी ऐप रिसेंट खुली हैं, तो आप देखेंगे नीचे की तरफ आपको ये सजेशंस वाली ऐप मिल रही है। आपको दिख रहा होगा ये जितनी बार आप करेंगे उतनी बार नई ऐप आपको सजेशन पे मिलने वाली है। अगर आप नहीं चाहते कि आपको कोई भी ऐप सजेशन पे मिले नीचे की तरफ, तो आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है, आपको थ्री डॉट्स मिल रहा है, यहाँ जाना है, यहाँ जाने के बाद आपको जाना है सेटिंग वाले ऑप्शन पर और सजेस्टेड ऐप को आपको कर देना है बंद। आप सजेस्टेड ऐप बंद कर दी, अब आप रिसेंट विंडो खोलेंगे तो आपको एक भी ऐप वहाँ पर नहीं मिलने वाली सजेस्ट में जो आपको पहले मिल रही थी। तो ये भी एक कमाल का फीचर है। उसके बाद जो बताने वाला हूँ जो दोस्तों जो चौथा फीचर वो भी बहुत ही शानदार फीचर है दोस्तों। उसके लिए जैसे लाइक मैंने यहाँ गैलरी खोल दी है, गैलरी खोलने के बाद जब मैं यहाँ पर ओपन करूँगा, यहाँ पर रिसेंट विंडो ओपन करने के बाद आपको यहाँ देखेंगे, उस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर कितने सारे ऑप्शन मिल रहे हैं, आपको दिख रहा होगा स्प्लिट व्यू और वन ऑन वन। अगर आप स्प्लिट व्यू में कर देंगे तो आपको ऐसा ऑप्शन मिल जाएगा, आप इकट्ठे दो तीन ऐप को खोल पाएंगे। पहली ऐप यहाँ पर खुल जाएगी, उसके बाद दूसरी ऐप खोलना चाहते हैं तो इकट्ठे आप दो ऐप यहाँ पर चला पाएंगे स्प्लिट व्यू में। पहला तो ये हो गया स्प्लिट व्यू, आप ये यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों वहाँ पर और भी ऑप्शन मिलेंगे आपको, ओपन इन पॉपअप व्यू। अगर आप पॉपअप व्यू में कर लेंगे तो ये पॉपअप व्यू में यूज़ कर पाएंगे आप, वहीं से ही पॉपअप व्यू में आप इसको कहीं भी मूव कर सकते हैं, जितना भी इसका साइज़ है आप डिसाइड कर सकते हैं कितना साइज़ चाहिए आपको, या यहाँ से क्रॉस करना तो आप यहाँ से इसको क्रॉस भी कर सकते हैं। ये हो गया पॉपअप व्यू। उसके बाद आप जाएंगे नीचे की तरफ, उसके बाद आपको एक और ऑप्शन मिल रहा है यहाँ पर lock this this app. Lock this app कर देंगे तो उसका क्या होगा, जब आप पूरी क्लोज भी कर देंगे ऐप तो जिसको आपने लॉक करा है वो वाली ऐप वहाँ से क्लोज नहीं होने वाली, मतलब बैकग्राउंड में चलती रहेगी। इसको अगर आप बचाना चाहते हैं, उसको अनलॉक करना चाहते हैं तो उस पर क्लिक करेंगे, अनलॉक हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों एक और काम का फीचर यह है पिन दिस ऐप. ये पिन दिस ऐप को अगर आप ओपन करेंगे तो आप ये ऐप हो गई पिन दिस ऐप में। अब क्या होगा, जब तक आप ये बस इसी ऐप को यूज़ कर पाएंगे और उसके बाद दूसरी ऐप को यूज़ नहीं कर पाएंगे या कहीं से बाहर भी नहीं जा पाएंगे। तो ये होता है पिन। अगर आप किसी को यूज़ करके देना, किसी को मोबाइल आपसे कोई मांगता है तो आप इसको पिन करके दे सकते हैं कोई सी भी ऐप को खोल के, तो बस सिर्फ उसी ऐप को यूज़ करता रह जाएगा और दूसरा ऐप यूज़ नहीं कर पाएगा। इसको आपको हटाने के लिए आपको ऊपर की तरफ थोड़ा स्वैप करके रखना पड़ेगा रिसेंट विंडो की तरफ, और ये वहाँ से अनलॉक हो जाएगा, जो कि एक बहुत ही कमाल का फीचर है। दोस्तों जो सबसे लास्ट फीचर बताने वाला हूँ वो भी बहुत बेहतरीन फीचर है। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, मोबाइल की जाना है सेटिंग में, सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है अबाउट फ़ोन में, अबाउट फ़ोन में जाने के बाद आपको जाना है सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन पे, एंड then आपको यहाँ जाना है बिल्ड इन वर्जन पे। आपको यहाँ पर सात बार क्लिक करना है तो यहाँ पर आपका डेवलपर ऑप्शन एक ऑन हो जाएगा। डेवलपर ये ऑन हो गया, डेवलपर ऑप्शन आपको दिख रहा होगा। अगर आप बाहर आएंगे और अबाउट फ़ोन के नीचे आपको डेवलपर ऑप्शन मिल रहा होगा। आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल रहा है डेमो मोड के नीचे क्विक सेटिंग डेवलपर टाइल्स। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन मिल रहा है सेंसर ऑफ, जो कि बहुत ही कमाल का फीचर है। आपको करना है इसको ऑन। जैसे ही आप इसको ऑन करेंगे तो आप यहाँ देखेंगे आपको सबसे ऊपर एक ऑप्शन मिल गया नोटिफिकेशन में वाईफाई के बगल में स्क्रीन सेंसर ऑफ का ऑप्शन। तो इसका वर्क क्या है, अगर आप इस सेंसर ऑफ को ऑन कर देंगे दोस्तों, इसके बाद क्या होगा, जितने भी सेंसर आपके मोबाइल से कनेक्टेड हैं, like proximity sensor, camera sensor और माइक सेंसर और जितने भी छोटे मोटे जो सेंसर कनेक्टेड होते हैं, सब काम करना बंद कर देंगे। ये उसलिए होता है, अगर आपका मोबाइल, अगर आप जैसे नाइट नाइट में अगर इसको इनेबल कर सकते हैं तो उससे आपकी बैटरी सेव होगी। लाइक कैसे, अगर आपने इसको इनेबल कर लिया, अब अगर आप कैमरा खोलेंगे तो वहाँ पर आप देखेंगे कैमरा एरर आ जाएगा, सिक्योरिटी करके एरर दे रहा है, आपको दिख रहा होगा, कैमरा ऑन नहीं होगा, कैमरा ऑन नहीं होगा। तो ऐसे बहुत सारे सेंसर यहाँ बंद हो जाते हैं। इस सेंसर का सबसे अच्छा फ़ायदा है, जब आप मोबाइल यूज़ नहीं कर रहे हो तो आप इसको ऑन कर सकते हैं। बट एक चीज़ ध्यान रखिएगा, अगर आपने इसको ऑन कर लिया है तो कुछ सेंसर आपके वर्क नहीं करेंगे, लाइक माइक्रोफोन, आपको शायद कॉलिंग पे भी दिक्कत हो सकती है, तो उसको ऑफ कर लीजिएगा। उसके बाद आप यूज़ करेंगे तो आपको वापस प्रीवियस जैसा यूज़ कर पाएंगे, जो कि बहुत शानदार फीचर मुझे लगा। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो मैं ऐसी वीडियो बनाता रहता हूँ दोस्तों। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो, अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ Subscribe का बटन दबाना ना भूलें। तो thank you. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ like ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको कौन सी मेरा, मेरी जो फीचर है, कौन सा फीचर आपको अच्छा लगा, या इसके अलावा भी कोई अच्छा Hidden Feature है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं दोस्तों। और हो सके तो मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और पहली बार आप मेरी वीडियो देख रहे हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।